Hello guys, welcome to surya365vlogs। चलिए आज video को शुरुआत करते हैं। ये देखिए एक गोल्डन है, यहाँ पर भी एक गोल्डन है, और ये देखिए एक एसआरडी है, यहाँ पर एक गोल्डन है, बड़ा वाला गोल्डन। चलिए आज मेरे घर के अंदर वाला जो सेटअप है पहले वो दिखा देता हूँ। और आज एक एसआरडी मीडियम साइज का एसआरडी दिखाऊंगा आप लोगों को, उठा के हाथ में लेके दिखाऊंगा। चलिए video को फास्ट से देखते रहिए, पहले से देखते रहिए। ये देखिए ये दोनों फीमेल है, ये भी एक गोल्डन फीमेल है और ये भी एक फीमेल है गाइस, शॉर्ट बॉडी है। और ये देख सकते हो एक थाई सिल्क का फीमेल है। ये सब मैं फीमेल रेडी कर रहा हूँ अभी ब्रीडिंग के लिए। ये भी देख सकते हो एक फीमेल है। यहाँ पे ये वाला एक मेल fish है, इसका कलर देख सकते हो, मेल का कलर कितना गॉर्जियस होता है और कितना ब्राइटनेस होता है वो आपको देख के ही पता चल रहा है। ये देखिए ये भी एक मेल है गाइस। और ये देख सकते हो ये सब फ्राई है। किसी को भी फ्राई चाहिए तो मेरे कॉन्टैक्ट नंबर ऊपर दिया हुआ है। गोल्डन केएमएल और एसआरडी तीनों वैरायटी का फ्राई मिल जाएगा अभी मेरे पास। और ये देख सकते हो एक बड़ा वाला केएमएल fish है गाइस। और ये देखिए एक गोल्डन है और ये भी एक गोल्डन है। और इसके बाद ये भी एक, यहाँ पर भी एक गोल्डन है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो। और यहाँ पर एसआरडी है, एक बड़ा वाला एसआरडी, ये देख ही सकते हो, ये भी एक बड़ा वाला एसआरडी है। पानी के अंदर उतना कलर अच्छा नहीं लग रहा है और सामने से देखोगे तो बहुत ही अच्छा डीप रेड कलर है। और ये सब फ्राई है, किसी को फ्राई चाहिए, छोटे वाला fish ग्रूमिंग करके सेल करने के लिए चाहिए तो आप लोग ले सकते हो। बट गाइस मेरा लोकेशन kolkata में है, मैं डिलीवरी अभी नहीं करता। और अभी मेरे पास 200 का भी स्टॉक है, बड़ा वाला गोल्डन का भी स्टॉक है, मीडियम गोल्डन का भी है। और ये देखिए एक बड़ा वाला गोल्डन था साइड में। और ये देखिए एक ब्रीडर साइज मेल एसआरडी है। एसआरडी का मतलब होता है सुपर रेड ड्रैगन। चलिए व्यूअर्स लोग, आप लोग एक video को लाइक कर दीजिए, जो भी नया देख रहा है चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं हर दिन एक नया नया fish के ऊपर, आ, रिव्यू देता रहता हूँ और आपको video दिखाता रहता हूँ। ये देखिए एक पूरा प्योर गोल्डन है और इसका लुक आप लोग देख ही सकते हो कितना अच्छा देखने में लग रहा है। और यहाँ पर भी फ्राइज है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो। और हर एक में मच्छी था, मैंने ज-, सब कुछ दिखा दिया है घर के अंदर वाला। चलिए घर के बाहर देखिए एक बड़ा वाला गोल्डन है और यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो एक मीडियम वाला fish है। और ये भी एक म-, बड़ा वाला fish है, गोल्डन है, एसआरडी से काट कर गोल्डन हो गया है। और यहाँ पर एक गोल्डन फीमेल है, बड़ा वाला गोल्डन, ये सब एडल्ट है, एडल्ट फीमेल है। और यहाँ पर फ्राइज है, किसी को फ्राई चाहिए, flowerhorn का फ्राई, एसआरडी, केएमएल और गोल्डन तीनों वैरायटी के फ्राई अभी अवेलेबल है। किसी को चाहिए तो ज़रूर कॉल कर लेना, मेरा नंबर तो ऊपर आप लोग देख ही सकते हो। और चलिए आप लोग video को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। हर एक में मच्छी है गाइस, कोई भी aquarium खाली नहीं है, हर एक में मच्छी है, कुछ कुछ खाली है, जो जो सेल हुआ है वही खाली है, अभी मैं पूरा नहीं कर पाया। चलिए आप लोग video को लाइक कर दीजिए और देखते रहिए। आज जो मच्छी उठाऊँगा उसका जो क्वालिटी है बहुत ही अच्छा क्वालिटी होने वाला है, क्योंकि मैंने कोई भी aquarium में, आप लोग देख ही सकते हो, कोई भी aquarium में हीटर नहीं लगाया है। आज ये सेकंड वाला पार्टीशन से मैं मच्छी को उठाऊँगा और आप लोगों को दिखाऊँगा एक मीडियम साइज का एसआरडी fish बिना हीटर के। आप लोग देख पाओगे मच्छी का क्वालिटी कैसा होता है विंटर में। विंटर में थोड़ा सा क्वालिटी डाउन हो जाता है मच्छी का बिना हीटर में। हीटर दोगे तो हेड बहुत ही अच्छा रहता है, डाउन नहीं होता क्वालिटी, बट बिना हीटर का थोड़ा सा डाउन हो जाता है क्वालिटी। और बाहर है, बाहर तो ठंडी पूरा लग रहा है aquarium को, पानी को पूरा ठंड हो चुका है। और आप लोग देख ही सकते हो, सकते हो कि मच्छी का क्वालिटी कैसा है। मैं साइड में ले जाऊंगा और हाथ में उठा के इसका जो फ्लावर लाइन है, आइस कैसा है, पूरा बॉडी पैटर्न कैसा है, सब कुछ दिखाऊंगा। आप लोग video को देखते रहो, यही बात बोलना चाहूँगा। और किसी को भी कोई सा भी flowerhorn के ऊपर चाहिए तो मेरे ऊपर जो नाम, video के ऊपर जो नंबर शो कर रहा है उस पर कांटेक्ट करो, कॉल करो या व्हाट्सएप भी कर सकते हो गाइस। ये नंबर पर व्हाट्सएप भी अवेलेबल है और यही नंबर है, आप लोग कर सकते हो किसी को चाहिए तो। और इसका साइज आप अप्रॉक्स फोर इंच होगा, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो। छोटे वाला गामली में उठा के मैं हाथ में उठा के आप लोगों को दिखाऊंगा। और ये देखिए इसका हेड डाउन है, बहुत ही डाउन है, फुल डाउन है, क्योंकि बाहर बहुत ही ठंड है। मेरे यहाँ पर गांव में बहुत ही ठंड है, बट इसका जो रेडनेस है अभी तक ज़्यादा कमा नहीं है, थोड़ा सा ब्लैकनेस आ गया है मछली के कलर के ऊपर। बट इसका जो फ्लावर लाइन है कितना डीप ब्लैक है वो आप लोग देख ही सकते हो। और इसका जो रेडनेस कलर है ज़्यादा कमा नहीं है, अभी भी रेडनेस है। और इसका हेड आ जाएगा गाइस, गर्मी में थोड़ा ठंडी पार हो जाएगा तो बहुत ही अच्छा हेड आ जाएगा। मेरा ओल्ड वाला video एक बार देख लेना, मच्छी का क्वालिटी कैसा था, वही वाला, वही वाला सीरीज़ का ये वाला मच्छी है। कुछ कुछ मैंने मेरे फार्म के लिए रख दिया था, वही में से एक मच्छी है, आप लोग देख ही सकते हो। इसका फुल बॉडी पिंड में है और पूरा रेड हो चुका था, बट अभी थोड़ा सा कलर फेड हो चुका है। कोई बात नहीं गाइस, गर्मी में पूरा हेवी कलर आ जाता है, बहुत ही अच्छा पूरा मछली रेड हो के कलर आ जाता है। फ्लावर लाइन तो आप लोग देख ही सकते हो। इसका आइज़ देखिए और इसका हेड देखिए, हेड का स्ट्रक्चर है बट हेड नहीं है, क्योंकि बिना हीटर का आप लोग जानते ही हो, जो जो flowerhorn करता है बिना हीटर के तो बचाना ही बहुत मुश्किल हो जाता है। और ये तो हेड तो डाउन होगा ही होगा बिना हीटर के, क्योंकि ठंड पड़ चुका है। चलिए मच्छी को उसके घर में छोड़ देता है, नेक्स्ट video में फिर से मुलाकात होगा। दोनों तरफ से मैंने मच्छी को दिखा दिया है video में। Thanks for watching guys. चलिए छोड़ देते हैं।